टीवी सीरियल अनुपमा में आज तक का सबसे बड़ा ड्रामा होने वाला है जी हाँ अभी ये दिखाया जाएगा कि टीटू किसी चीज को लेकर बहुत जादा चिंता में होगा और उसे डड़ सता रहा होगा कि क्या होगा अगर बनराज को उसकी सचाई का पता चल गया तो लेकिन सवाल यही है कि ऐसा क्या है कि जिससे टीटू अपनी शादी फिक्स होने के बाद भी इतना परिशान है अभी तक जहां अनुपमा की जिन्दगी में आने वाले ट्विस्ट का सर्फ ट्विस्ट है दिखाया जा रहा है जिससे पहले ही लोग सोच में पढ़ गए हैं कि ऐसा क्या होगा जिससे अनुपमा के सम्मान और कैफे पर सवाल उठ जाएंगे क्यों छिनेंगे अनुपमा से ट्रॉफी और क्यों तोड़े जाएंगे कैफे के शिशे इस सब के बारे में सोचते इससे पहले ही आ गया एक और नया अनुपमा सीरियल का सबसे बड़ा ट्विस्ट जिससे सारे लोग हो जाएंगे दंग साथ ही सामने आ जाएगी टीटू के अतीत की कहानी और डिम्पी टीटू की शादी में घिराएंगे काले बादल सूत्रों की माने तो डिम्पी टीटू को अपने अतीत के बारे में बताने का फैसला करेगी लेकिन सब की वज़ा से टीटू कुछ कमफर्टेबल नहीं लगेगा और डिम्पी को कहेगा कि अपने अतीत को बीच में लाने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन सबके बाद भी डिम्पी टीटू को अपने पास्ट के बारे में बताएगी जिससे टीटू टेंशन में आ जाएगा उसे ये चिंता सताने लगेगी कि क्या होगा जब शहा परिवार को पता चलेगा टीटू की सच्चाई टीटू और डिंपी की शादी के लिए अनुज और अनुपमा वापस भारत आएंगे तभी सब के सामने आ जाएगा टीटू का दीद सभी को यह पता लग जाएगा कि डिंपी का रेप करने वाले के साथ टीटू भी वही था और साथ ही जब डिंपी पर हमला हुआ तो भी टीटू वही था अब देखने वारे चीज तो यह होगी कि क्या होगा अनुपमा में अनुज और वनराज का रेयक्षन क्या वो टीटू को कर देंगे माफ या फिर शो में आएगा एक नया मोर आगी की कहानी के लिए देखते रह कि अनुपमा और न्यूज के लिए न्यूज वर्ल इंडिया